अस्सलाम वालेकुम देखिए, आज मैं बनाऊँगी Hedrabaadi biryani. तो देखिए, यहाँ पे हम चिकन ले लिए हैं। तो चिकन को हम अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। यहाँ पे इसे हम धुल करके ड्राई होने के लिए रख दिए हैं। तो यहाँ पे हम चार से पाँच मीडियम साइज़ का टमाटर लिए हैं, उसे बारीक सा कट कर लिए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम धनिया पत्ती लिए हैं, छः से सात हरी मिर्च लिए हैं, इसे दो भागों में कट कर लिए हैं। चार नींबू लिए हैं, इसे हम दो भाग में कट कर लिए हैं। यहाँ पे लिए हम थोड़ा सा पुदीना पत्ता, यहाँ पे लिए हम चार प्याज। तो देखिए यहाँ पर हम बारीक सा कट कर लिए यहाँ पे हम लिए हैं बिरयानी का चावल। तो चावल को हम अच्छे से धुल लिए हैं, इसे भिगो दिए हैं पानी में। तो चलिए अब इधर हम चिकन को फ्राई होने के लिए थोड़ा सा फ़ूड कलर डालेंगे, एक चमची लहसुन डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, आधा चमची आधा चमची नमक डालेंगे। तो चलिए इसे हम मिक्स करके दिखाते हैं आपको। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इसे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ दिए थे। तो देखिए अब चलते हैं फ्राई करने के लिए। तो इसमें हम नींबू का रस थोड़ा सा गाड़ दिए हैं। तो यहाँ पे हम चढ़ा दिए हैं कढ़ाई, इधर हम चढ़ा दिए हैं कुकर। तो चलिए हम चिकन को फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई गर्म हो चुका है तो इसमें हम ऑयल को डाल दिए हैं। इधर हम कुकर भी चढ़ा दिए हैं। तो देखिए कुकर में कुकर में भी हम तेल डाले हैं इधर मसाला तैयार करने के लिए। तो चलिए इधर हम चिकन रख दिए हैं फ्राई होने के लिए। तो देखिए देख सकते हैं। तो ज़्यादा हम फ्राई करेंगे नहीं इसे, बस थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो इधर हम प्याज डाल दिए हैं कुकर में फ्राई होने के लिए। तो देख सकते हैं इसे हम चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो देखिए हम ज़्यादा फ्राई नहीं किए हैं, चिकन को हल्का फ्राई किए हैं। तो चलिए हम निकाल लेते, फिर दूसरा वाले भी हम डाल दिए इसमें। तो देखिए मेरा प्याज फ्राई हो चुका है। इसे हम ब्राउन नहीं किए हैं, गोल्डन पे किए हैं। तो चलिए इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिए हैं। तो देखिए दूसरा वाला भी हम चिकन को फ्राई कर लिए हैं। तो चलिए हम इसमें अब डाल देते हैं थोड़ा सा पानी। तो चलिए हम चिकन को निकाल लिए हैं, देख सकते हैं हम चिकन निकाल लिए हैं। तो इसमें हम डालने जा रहे हैं मसाला। तो देखिए एक चमची हम डाले हैं मिर्ची पाउडर, एक चमची हल्दी पाउडर, एक चमची नमक। तो नमक अपने स्वाद के अनुसार दे सकते हैं। एक चमची हम जीरा पाउडर डाले हैं। तो चलिए इसमें हम पानी डाल दिए हैं। तो चलिए इसे हम अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा भून चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो टमाटर भी हम डाल दिए हैं। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा हम कच्ची प्याज रखे थे तो उस वो भी इसमें हम मिक्स कर देंगे।
तो देख सकते हैं मिक्स कर दिए हैं। कुकर को हम ढक्कन लगा दिए हैं। तो इसे हम पाँच मिनट के लिए गैस पे रखेंगे। तो गैस का फ्लेम हम कम कर दिए हैं। तो इधर हम चढ़ा देते हैं बिरयानी का पानी। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम पतीला ले ली हैं, उसमें हम पानी ले लिए हैं। तो यहाँ पे हम डाले हैं गरम मसाला। तो आपके पास जो भी गरम मसाला है डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम दिए हैं पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता, रिफाइंड डाले हैं, एक चमची नमक डाले हैं, नींबू का रस डाले हैं, दो से तीन पत्रक पत्ता डाले हैं। तो चलिए हम गैस का फ्लेम ऑन कर दिए हैं। तो चलिए हम हाई फ्लेम पे हम चढ़ा दिए हैं पतीला को। तो देख सकते हैं इधर मसाला भी तैयार हो चुका है। तो देखिए कितना अच्छा प्याज गल चुका है, मेरा मसाला भी पक चुका है। तो चलिए इसमें हम चिकन को डाल देते हैं। तो देख सकते हैं इधर हम चिकन को डाल दिए हैं। तो चलिए हम इसे चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं पानी इधर उबल चुका है। तो चलिए हम चावल को ड्राई होने के लिए रख दिए थे। तो देखिए चावल मेरा कितना अच्छा है। तो चलिए हम इसमें चावल को गिरा दिए हैं। तो इसे हम चला देते हैं। तो देख सकते हैं इधर हम चिकन को भी भून रहे हैं मसाला में रख करके। तो देख सकते हैं चावल को हम ज़्यादा पकाएंगे नहीं, नहीं तो टूट सकती है। ज़्यादा इसे गलाना भी नहीं है चिक चावल को। तो देख सकते हैं चिकन मेरा फ्राई हो चुका है। तो देख सकते हैं इधर हम चावल को पानी निकाल दिए हैं। देखिए मेरा चावल कितना अच्छा खिला खिला है। तो ज़्यादा चावल को हम गलाए नहीं है। तो चलिए हम चावल को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो देखिए हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिए हैं चावल को। तो चलिए अभी हम इसमें तह लगा देते हैं। तो देखिए पतीला में हम तह लगाते हैं। तो देखिए हम पहले चावल को बिछाए हैं, उसके बाद उसमें चिकन डाले हैं। फिर से दोबारा से हम इसमें चावल डालेंगे। फिर से हम चिकन डाल दिए हैं। तो चलिए हम फिर ऊपर से फिर हम चावल डालेंगे। तो देख सकते हैं इसे हम तह लगा दिए हैं। तो इसमें हम अब डालेंगे नींबू। तो इसमें हम नींबू का रस निचोड़ दिए हैं। अब डालेंगे इसमें बिरयानी। थोड़ा सा बिरयानी हम निकाल रखे थे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर। तो देख सकते हैं फूड कलर हम डाल दिए हैं।
देखिए कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो चलिए इसमें हम केवड़ा का पानी डाल देते हैं। इसमें चिकन मसाला डालेंगे। अब डालेंगे बिरयानी मसाला। तो देख सकते हैं बिरयानी मसाला भी डाल दिए हैं। तो चलिए इसे हम कवर कर देते हैं। तो गैस का फ्लेम ऑन कर दिए हम, गैस पे चढ़ा दिए पतीला को। तो इसमें अब हम रायता तैयारी करेंगे। तो इसमें हम डाले हैं धनिया पत्ती और टमाटर, आधा प्याज, एक हरी मिर्च, थोड़ा सा पुदीना पत्ता और अदरक। तो देखिए गैस का फ्लेम पाँच मिनट के लिए हम चढ़ा दिए थे। तो इधर हम रायता भी तैयार कर लिए हैं। इधर बिरयानी भी तैयार हो चुका है। तो देखिए कितना अच्छा खिला खिला हुआ है। तो चलिए ठंडा होने के बाद आपको हम निकाल करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं प्लेट में हम निकाल लिए हैं, कितना अच्छा बना है, बहुत ही अच्छा बना है। तो देखिए रायता के साथ ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए मेरा रायता भी बहुत अच्छा बना है और बिरयानी भी बहुत टेस्टी बना है, एक भी चावल नहीं टूटा है, बहुत ही अच्छा खिला खिला बना है। तो चलिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।